मेरी वीडियो वो start होगी फ्रिक्षनल एलेक्टिसिटी से तो थोड़ा सा मैं आपको रिलेट कर देता हूँ मेरी पहले वाली वीडियो दूसरी वीडियो में देखो जैसे कि पहली वीडियो में मैंने डिस्कस्ट कियाता है कि भाई चार्ज जो होता है वो कंजर्वड होता है यानि कि चार्ज कंजर्वड होता है वहाँ मैंने ये भी डिसक्स किया था चार्ज क्या होता है फिर मैंने डिसक्स किया था चार्ज मेजरेबल होता है या नहीं या चार्ज को अगर major करते हैं, तो किस unit में major करते हैं, तो यह सरी चीजे मैं पिछली वीडियो में देख चुका, बता चुका हूँ आप लोगों को, ठीक है, तो आज जो मैं start करने वाला हूँ, वो अपने next lecture से start कर रहा हूँ, electric charges and field का, तो जैसा हमने उस वीडियो में देखाता है, कि हमारा जो charge होता है, वो conserved nature का होता है, यानि, charge cannot be created, not be destroyed, but can be transferred, वहाँ एक word आया था, कि charge transfer हो सकता है, तो वहीं एक पस्तरनाक लगाता है, कि charge transfer कैसे होता है, क्या करना पड़ता है, charge को transfer करने के लिए, point clear है, यानि कि हमें ये तो पता है, charge ना बन सकता, charge ना डिश्टर हो सकता, charge एक body से दूसरी body में transfer हो सकता है, लेकिन अब बात आती है, how, तो इसलिए अब हम पढ़ेंगा, frictional electricity, तो आपको clear हो गया, मेरा first lecture, second lecture से connect हो गया, तो frictional electricity में हम लोग क्या पढ़ने वाले, हम के से, जो charge होता है, वो एक body से दूसरी body में जाता है, तो जैसे कि आपको नाम से समझ में आ रहा है, frictional, friction का आपको मतलब पता होगा, friction क्या होता है, जब दो relative motion होते है, दो body के बीच में, अगर दो body रब करती है, तो इनके बीच में, जो force होती हो, frictional force होती है, आपने frictional force ही जाती है, जब भी दोनों को क्या किया था, relative motion किया जाता है, तो एक body और दूसरी body में electron का transfer होता है, यानि कि obviously एक body को electron देगी और दूसरी body को electron लेगी, और इस तरीके से हमारा charge transfer हो जाता है, तो आपको एक idea हो गया, कि हम frictional electricity में क्या पढ़ने वाले है, हम frictional electricity में पढ़ने point, it is the static electricity generated by friction, ये एक static electricity होती है, friction की हैं से produce होती है, ठीक है भाई, याद रखना कैसी electricity है, static electricity, और, frictional electricity is the electricity produced by, frictional electricity is the electricity produced by rubbing two suitable bodies and the transfer electron from one body to another, यानि, frictional electricity produced होती है, जब हम रब करते हैं, कोई भी दो suitable bodies को, क्या वाद यूज क्या है, दो suitable bodies, यानि के भी हम बात करेंगे, दो suitable body क्यों बोला, दो suitable body का मतलब क्या है, कि दोनों body, उनके अंदर, या ऐसे कह सकते हो, static electricity है, दोनों body insulator होनी चाहिए, वो मैं आगे आने वाली वीडियो में discuss करूँगा, ठीक है, तो अभी आप याद रखो कि दो body को रब कर रहे हैं, दो suitable bodies को रब करके transfer electron होता है, एक body से दूसरी body में, ठीक है मेरे बाई, second point के लिए हो गया, तो आपको पता चल गया, कि static electricity क्या है, और आपको पता चल गया, frictional electricity क्या है, या आप ऐसे electricity, यानि electricity को उन्हों ने क्या बोला है, electricity वो property है, rubbed object है, जैसे आपने देखा होगा, scale आप लेतेते होगा, बालमर रखो करते थे, तो जब आप scale को बालमर रखो करते थे, फिर pieces हो paper की पास लिया थे, तो जो इस scale की property है, जो इस scale की property है, इसमें rubbed करने की वजा से आ गई है, क्या property आ गई है कि ये thin papers को attract कर सकता है तो इसी property का नाम है electricity clear हुआ मेरे बाई यानि rubbed body अगर किसी भी दूसरे pieces of paper को बहुत अलके paper जो हो उन्हें अगर attract कर पा रही है तो उस property का नाम है electricity clear है आगे बढ़ते हैं the electricity developed by rubbing or friction is called frictional or elastic electricity अभी मैंने कुछ देर पहले ही इस बाती बोल दी थी जो electricity develop होती है जो electricity produce होती है by rubbing rub कहλοं friction कहλοं डोणों का meaning same है rub करना या friction डोणों का relative motion उसकी बजाथ से जो electricity produce होती है उसे हम कहते हैं Frictional electricity या अभिर Static electricity Static electricity को आप Frictional electricity भी कहते हो Frictional electricity को आप static electricity भी कह सकते हो, clear है, next, the rubbed substance which saw this property of attraction, the rubbed substance which saw the property of attraction, are said to have become electrified or electrically charged, यानि कि जो आपने दो बॉड़ी को रब किया, और रब करने की वज़ा से, जो बॉड़ी के अंदर electricity प्रोड्यूजी उसकी वज़ा से, जो आपकी बॉड़ी है, वो क्या कहलाती है, electrically charged कहलाती है, या electrified, clear है, तो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे दू, static electricity क्या है, आप ने रब किया, रब करने की वज़ा से, जो electricity produce हुई, उसे क्या वोला, static electricity, और जिन आपजेक्ट ने रब किया, इस दूसरे को, वो क्या बन गई, electrified हो गई, या फिर वहाँ पर electrified हो गई, या फिर वहाँ पर electrically charged हो गई, clear है मैं आपको थोड़ा सा आइडिया हो गया, कि दो बोड़ी रब की जाएंगी, और दो बोड़ी को रब करने के बाद, electricity produce होगी, यानि चार्ज का ट्रांसफर होगा, चार्ज का ट्रांसफर जो हो रहा है, उस property को हम बोल रहे है, electricity, और उस electricity का नाम है, या तो static electricity, या फिर frictional electricity, और जो रब बोड़ी है, जिनकी वज़ा से electricity produce ह रही है, उनको बोला गया है, या तो electrified हो गए, या बोला गया है, electrically charged हो गए, जैसे आपको पता है कि रब किया, एक मैस एलेक्ट्रौन चले गए, electrified हो गया, वह बात अलगए कि positive हो गया, और जिसमें electron गए, electrified हो गया है, यानि कि negative हो गया, तो इन्होंने जो बड़ electrified हो कि यह इसमें कोई भी हो सकता है या तो फो बाडई पॉजिटिव बन सकती है और या फिर नेगेटिव बन सकती है के लिए न मेरे भाई तो यह बात ती आपकी फ्रिक्ष्ट्न एलेक्ट्रिसिटिटी के प्रोडिश होती है अब थोड़ा सा समझने कुछिशिस करेंगे इलेक्ट्रोन जाते कैसे हैं अब यह तो पता चलेगी हैं हमें क्या पता चला कोई भी दो बोडी हैं उनको रब कर दो उनको रब कर दो तो इलेक्ट्रोनिक बोडी से दूसरी बोडी में चले जाते हैं लेकिन किस तरीके से जाते हैं एक्शली होता क्या है महां पर तो इससे स समझने के लिए अपना electronic theory of frictional electricity क्या पढ़ाएंगे ihan approximate a लेक्टिसण इलेक्टिसटी UC हो रही है उसकी प्रोड्यीरल कहीनि is with the electron iũ के साथ क्या हो रहा है ठीकrawे आप सही सोच रहे हूं तो उनके साथ क्या हो रहा है थोला सो समझे कुछ करते हैio इचिर अने वह लिलिए उल्मेटर एप water बिल्कुल सही बात हर एक बोडी किस से मिल किस क्या है All the matter is make up of atom हर एक बोड़ी मैंटर है और हम् Manor,כ прим क्या बोल रहेदे हैं दो बॉड्य को रव किया तो जिन दो बॉडी को रव किया वो क्या होंगे matter और matter किसे मिल के बने होगे atom तो ऐसा तो नहीं हो सकता भया मेरी वाली body में atom नहीं है जिस body को मैं रभु कर रहा हूं उसमे अटम नहीं है इसा कोई बोल सकता है क्या नहीं बोल सकता है यानि अगर आपने कोई भी दो body को रभु किया हुआ है तो इतना तो clear है दोनों body matter है हाँ या ना और दोनों body पर atom है तो पहली वात clear होगे all matter is made up of atom ठीक है आगे दिखते हैं क्या होता है जो atom होता है consists of small central nucleus यानि जो atom होता है उसके center में nucleus होता है तो जैसे अगर मैंसे atom मानूं तो उसके center में कही nucleus होता है ठीक है भईया and atom consists of small central nucleus containing proton and neutron और जो atom का nucleus होता है, जो की center में होता है, उसके अंदर क्या-क्या है, proton and neutron, यानि यहाँ पर क्या-क्या है, लिख देता हूँ, proton and neutron, कहाँ पर है मेरे बाई, nucleus में हैं, किसके nucleus में है, atom के nucleus में है, यानि कि, atom consists of small central nucleus, containing proton and electron, ठीक है, around which revolve a number of electron, और उस nucleus के चारो और, उस nucleus के चारो तरफ, electron revolve करते रहते हैं, यानि कि कुछ यह nucleus है, यहाँ पर क्या करते रहते होंगे, electron revolve करते रहते होंगे, यहाँ पर electron revolve करते रहते हैं, ठीक है भाईया, nucleus हो गया, इसके around electron revolve करते रहते हैं, इन्होंने दूसरे point में यह clear कर दिया, पहल और जो electron है वो उसके आस पास है ठीक है मेरे बाई आगे बोला है the electron of the outer cell of an atom are loosely bound through the nucleus यानि ध्यान दे समझना nucleus क्या होता है positively charged electron क्या होता है negatively charged अब हम सब जानती है अगर यह positive charge और negative charge होंगे तो दूसरे लोगों क्या करेंगे attract करेंगे और positive और negative जितना पास होगा उतना ज़्यादा attract करेंगा तो यह कहरा है जो यह पहली वाली cell है जो यह पहली वाली cell है इसमें जो electron होंगे वो positive charge के पास है positive negative strongly attract पकड़ के रग लिया इसके बाद वाली जो cell है उसमें थोड़ा दा distance बढ़ गया nucleus positive charge और second cell में जो electron है वो negatively charge क्या हो गया attraction थोड़ा कम हो गया और अगर बात की जाए बाहर वाली cell यानि कि outermost cell में तो outermost cell में आपके electron loosely bound होते हैं यानि कि सबसे ज्यादा कम force of attraction होती है यानि positive यह रहा electron का negative वो रहा positive negative दूर दूर force of attraction कम हो गया यानि अब जो भी electron जाएंगे वो अंदर वाले नहीं जाएंगे ना first cell के रहेंगे ना second cell के जाएंगे ना first cell के जाएंगे ना second cell के जाएंगे और न मैं कहरा third cell के जाएंगे मैं सिर्फ word use कर रहा हूं outermost cell के जाएंगे क्या word use कर रहा हूं outer most cell के जाएंगे यानि जो electron जाते हैं, transfer होते हैं, वो कहा से होते हैं? Outermost से, Outermost से क्यों होते हैं? क्योंकि Outermost cell में जो electron होते हैं, वो loosely bound होते हैं, किस से? Nucleus से, क्योंकि जो pass वाली cell है, उनके भीचे तो force attraction ज़्यादा है, कम कहां पर है? जो आखरी में सेल है, उसके अंदर जो एलेक्ट्रोन है, उसका किस के साथ? नूकलियस के साथ, और नूकलियस में कौन है? प्रोटौन एंड, नूट्रोन, तो आपको के लिए हो गया हो अच्छे से, कि भाहिया, एलेक्ट्रोन जो जाते हैं, ट्रांसर करके, कोई एक जगे से दूसरी का वैसे तो जा नहीं सकता कुछ ने कुछ उस पर energy होनी चाहिए तो the energy required to remove an electron from the surface of material is called work function याद रखना यह work function तो यह तो work function का मतलब क्या होता है work function का मतलब होता है कि जो energy required होती है जो energy needed होती है किसको electron को क्या करने के लिए अपनी surface को छोड़ के जाने के लिए उसी को कहते है मेरे बाई work function clear हुआ work function क्या है required energy जो कि electron को चाहिए अपना surface छोड़ के दूसरे जाने के लिए ठीक है बाई work function समझा आगे work function क्या होता है आगे बात करते है when two different bodies are rub against each other जब दो body एक दूसरे से रब की जाती है एक दूसरे के साथ electron transfer होते है from material with lower work function to the material with higher work function थोड़ा दा द्यान्द समझ ले ना कहां से lower work function जिसका lower work function हो जिसे lower energy हो कहां पर higher work function में with a higher work function अब याद आ गया जब मैंने पहले बोलाता with two suitable bodies ऐसा ना हो दौनों के work function ही सेम हो अगर दौनों के work function ही सेम हो फिर कैसे जाएगी तो clear है तो वहाँ पर यह word यूज़ क्याता ना कि friction electricity दो suitable bodies लग करने चाहिए तो दो suitable bodies समझ में आ गया एक suitable body कैसी होनी चाहिए जिसका work function कम हो और दौसी suitable body कैसी होनी चाहिए जिसका work function जादा हो तो electron कहां से कहां जाते हैं with lower work function to the material with higher work function यानि lower work function को छोड़के lower energy को छोड़के electron higher energy की तरफ जाते हैं clear है तो जो दो suitable bodies था है वो भी concept आपको clear हो गया work function क्या होता है वो भी clear हो गया जो energy required होती है electron को अपने outer mode cell को छोड़के जाने के लिए उस energy को क्या कहते है मेरे बाई work function कहते है clear है तो आई तिंग आपको clear हो गया होगा ये था थोड़ा था मेरा frictional electricity का part ठीक है ये मेरा electric charge and field class 12 physics chapter 1 का second lecture था मैं इसे series में बना रहा हूं topic wise ठीक है तो मिलते हैं फिर अपने next वीडियो में एक नई concept के साथ फिर तब तक के लिए टाटा बाई बाई थैंक ये सो मच